देहरादून में धीरे धीरे कोविड के मामले कम होते जा रहे हैं, जिससे जनता में जहां सुकून है, लेकिन वहीं बरसात का सीजन शुरू होते ही अब डेंगू ने अपने पैर पसारने शुरू कर दिए हैं। बता दें कि राजधानी देहरादून में डेंगू के तीन मरीज मिलने से स्वास्थ्य विभाग और निगम में हड़कंप मचना शुरू हो गया। वहीं अब इसके बचाव को लेकर निगम और स्वास्थ्य विभाग अपनी तैयारियों में लग चुके हैं। महापौर सुनील उनियाल गामा का कहना है कि निगम पहले से ही डेंगू को लेकर अलर्ट मोड पर है और वार्डों में समय समय पर छिड़काव और फॉगिंग का काम किया जा रहा है। वहीं अब इसको लेकर मेयर अपना पल्ला झाड़ते हुए भी नजर आए। उनका साफ तौर पर यह कहना है कि राजधानी में जो भी केस डेंगू के मिले हैं, वो लोग दूसरी जगह से यहाँ पर आए हैं।
देखिए, डेंगू की जो है हमने इसकी तैयारी पूर्व में करी थी और जहाँ जहाँ लार्वा मिल रहा था उसको नष्ट भी किया था और एक दो मामले ये आए हैं, ये बाहर से लोग ये आए हैं और जो एक अभी नेगेटिव उसमें आ गया है और जिस क्षेत्र में वो रहते हैं, अभी मैंने डॉक्टर साहब से सुबह बात करी थी तो उस क्षेत्र को पूरा पूरा जो है वहाँ डेंगू का हमने वहाँ फॉगिंग भी करा दी है और जहाँ लार्वा मिल रहा है उसको नष्ट करने का भी काम हम कर रहे हैं। निश्चित रूप से डेंगू जो है इसके लिए नगर निगम बिल्कुल सतर्क है। जहाँ जहाँ ऐसी दिक्कतें आ रही हैं उसका बिल्कुल उसका समाधान किया जा रहा है और नगर निगम को हमने अपने सभी सुपरवाइजर इंस्पेक्टरों को और डॉक्टर साहब को कहा है कि इसमें जो है बिल्कुल भी जो इसमें ढिलाई नहीं होनी चाहिए और जहाँ जहाँ इस तरीके की जहाँ साफ पानी है, जहाँ घर घरों में जो है इसके एक सघन अभियान चलाकर जो है जहाँ पानी इकट्ठा होता है, गमले हैं, उसमें जो है लार्वा पनपता है, तो ऐसी जगह चिन्हित करके उनको तुरंत इसको नष्ट किया जाए।
वहीं इसको लेकर राजनीति भी तेज हो गई है। कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष सूर्यकांत धस्माना का कहना है कि नगर निगम हो या फिर सरकार, जिस तरीके से कोविड 19 के मामलों को लेकर सरकार गंभीर नहीं हुई, उसी तरह अब डेंगू के मामले में भी सरकार और निगम गंभीर नहीं है।
इन्होंने कोरोना में भी ऐसे ही करा था और ये अब भी ऐसे ही कर रहे हैं। डेंगू आपको याद होगा दो साल पहले जब डेंगू हुआ था तो देहरादून में जिस प्रकार से कोरोना से मौतें हुई, उस जमाने में डेंगू से भी वैसी मौतें हुई। डेंगू को गंभीरता से लेना चाहिए। कोरोना से तो हम लड़ ही रहे हैं, डेंगू से लोगों की मौत ना हो, डेंगू से कम से कम लोग प्रभावित हो, ये सरकार को, स्वास्थ्य विभाग को कोशिश करनी चाहिए।
कोरोना की तीसरी लहर की तैयारियों में जुटे स्वास्थ्य महकमे के सामने अब दोहरी चुनौती है। बीते साल प्रदेश में डेंगू का कोई भी मामला सामने नहीं आया था, जिससे कोरोना के मोर्चे पर जूझ रहे स्वास्थ्य महकमे को भी राहत मिली थी। लेकिन अब विभाग को अपनी तैयारियों को और धार देनी होगी। देहरादून से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।